Namaste from Norway guys, मैं हूं Arvind and welcome back to YouTube channel. तो दोस्तों आज का वीडियो है आप सभी देसियों के लिए, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और अगर श्रीलंका के हैं उनके लिए भी, अगर आप, आपको हिंदी आती है, नहीं तो आप इंग्लिश सबटाइटल भी पढ़ सकते हैं। और वो इसलिए है कि अगर आप Norway आते हैं तो आपकी लाइफ कैसे चेंज हो सकती है, एक तो ये एस्पेक्ट, और दूसरा ये कि what has the community to offer you, right, कि आपको क्या क्या चीज़ें ऐसी है जो आप शायद ना मिस करें, जो आपको इंडिया में बैठ के लगेगा कि भैया what about the festival, what about अगर आप रिलीजियस है मंदिर, what about खाना, तो वो सब चीज़ें आज की डेट में Norway में अवेलेबल है। तो बस इसी से रिलेटेड मैं आपको थोड़ा सा जानकारी और इन्फॉर्मेशन दूंगा। So stay tuned, watch this video till the end. और हाँ, इससे पहले कि मैं इन्फॉर्मेशन दूँ, हमारा जो है जी नया चैनल namaste Norway व्लॉग्स चालू हो चुका है, तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें, Like करें, क्योंकि मैंने शैलजा के साथ शर्त लगाई है कि 10 दिन में उसके 1000 सब्सक्राइबर्स ऊपर आएंगे। तो अगर आपको हमारे namaste from Norway व्लॉग्स के चैनल से कभी भी फ़ायदा हुआ है, आपको अच्छे लगे हैं या बुरे लगे हैं, तो प्लीज़ हमारा जो नया चैनल है उसको आप सब्सक्राइब करें और मेरी लाज रखें मेरी पत्नी के आगे। <laughs> चलिए, हाँ जी, देखिए सबसे पहले तो यह है कि इंडिया में जो है फेस्टिवल्स बहुत होते हैं, ठीक है। लोहड़ी से स्टार्ट हो जाता है और एंड समझ लीजिए आप दिवाली है, और बीच में जो जयंतीज आती है वो तो अलग ही बात है। तो बहुत से लोगों को ये होता है कि हमें पता है यूएस में तो एक वेल एस्टैब्लिश Indian कम्युनिटी है, कनाडा में भी है, ऑस्ट्रेलिया में भी है, तो आज की डेट में अपना जो है Norway में भी हमारी जो पूरी Indian कम्युनिटी है वो एक साथ मिलके ये जो है फेस्टिवल्स मनाती है, तो आप वो मिस नहीं करोगे। खासकर जैसे बड़े-बड़े फेस्टिवल्स हो गए, जैसे कि कलर फेस्टिवल, जिसको जो अपना होली का फेस्टिवल है, जैसे कि अब हम ऑस्लो में खासकर बोलते हैं Oslo colour festival to celebrate the diversity amongst all of the Indians, वो है, वो I think इस बार सिक्स्थ ऑफ मे को है। और उसके अलावा भी अपने जो है यहाँ पे हर, हर बोलेंगे स्टेट की कम्युनिटी है, जैसे कि I think जब ये गणेश चतुर्थी सॉरी विसर्जन होता है तो बहुत सी जितनी भी कम्युनिटीज है they will come together and celebrate it. तो देखिए ये क्या होगा ना, हर, हर फेस्टिवल को आप डिफरेंट लेवल्स पे मना सकते हैं। पहले तो आप मना सकते हैं अपने घर में, वो तो सबका राइट है, राइट। फिर होता है कि कुछ क्लोज फैमिलीज या कुछ क्लोज फ्रेंड्स के साथ, वो हो गया। तीसरा लेवल आ जाता है कि जैसे सपोज कीजिए अगर मैं हिमाचली हूँ, मेरे को शिवरात्रि मनानी है तो मैं पूरे हिमाचली वालों के साथ मनाऊंगा, ठीक है। मराठी भाई लोग हैं उनको पूरे मराठा मंडल के साथ मनानी है, ये हो गया थर्ड लेवल। और फोर्थ लेवल आ गया जो कि एक पूरी कम्युनिटी के साथ आपको, जो कि चाहे ओस्लो में है, चाहे स्टावेंगर में है, चाहे कहीं पे भी है, वो मनानी है, राइट।
तो ये सब हो गया। तो यहाँ पे आज की डेट में उनकी कोई कमी नहीं है। जैसे कि हमने कई वीडियोस बनाए हैं, अपने जो सिख भाई लोग हैं वो यहाँ पे टर्बन दाग करके मनाते हैं, जिसमें कि सबको सिखाते हैं। अगर आपने वो व्लॉग नहीं देखा तो वो भी देख सकते हैं। होली के हमने कई व्लॉग्स बना चुके हैं, जन्माष्टमी के हमने कई व्लॉग बना चुके हैं हम। तो मतलब फेस्टिवल्स तो आप आज की डेट में Norway में, और अगर खासकर आप ऑस्लो या बड़ी बड़ी सिटीज़ में हैं तो you not gonna miss it. तो वो बात तो होगी, ठीक है। अगली बात इसी से रिलेटेड, फेस्टिवल से रिलेटेड आती है फूड, कि भैया मैं तो वेजिटेरियन हूँ या मैं नॉन वेज हूँ या फिर मिठाइयाँ मिलती है, तो हाँ जी आज की डेट में अपनी जो एशियन शॉप्स है वहाँ पे मोस्ट ऑफ द थिंग्स आपको मिल ही जाएगी। पनीर यहाँ मिलता है, दही तो खैर किसी भी स्टोर में मिल जाती है, राइट। पानी पूरी, मैगी, ऐसी ऐसी चीज़ें, मतलब एवरी हर तरीके का मसाला आपको यहाँ मिलेगा मिलेगा। हमने इस पे भी एक वीडियो बनाया था कि टी आर एस एक कंपनी है, उसको उसके मसाले यहाँ पे, और बहुत सी ऐसी कंपनीज है। फिर हमने कई यहाँ पे जिन्होंने अपने स्पेसिफिक Indian फूड के ही जो है चेंज चलाई हुई है ग्रोसरीज में, जैसे, तो हमने उनके साथ भी वीडियो बनाए थे। तो आपको बहुत सा जो है देसी खाना भी यहाँ पे you can get it easily. अगली बात जो होती है which most of the parents emphasize again related to culture, वो है कि लैंग्वेज। तो आई थिंक मुझे पता है जैसे पंजाबी लोगों के तो यहाँ कई ऐसे इनफॉर्मल काइंड ऑफ स्कूल्स हैं। आई एम नॉट वेरी, मेरे को पता नहीं कि फॉर्मल स्कूलिंग भी होती है, बट हाँ इनफॉर्मल स्कूल्स है जहाँ पे कि सैटरडे या संडेज को एक टीचर जो है पंजाबी पढ़ाता है। uh, अभी हमें ये पता लगा है कि एक है कोई जो कि हिंदी भी पढ़ाते हैं, तो लैंग्वेज से रिलेटेड भी, मतलब मुझे लगता है जो इंडियंस है ना वो अपने बच्चे को कुछ ना कुछ कराते ही रहते हैं, because that is how we have been raised. Next, बहुत से लोगों को जो होता है प्रॉब्लम वो है जी कि यार आ, मैं तो चेन्नई से आ रहा हूँ जहाँ पे कि इतना ह्यूमिड और गर्मी होती है, और Norway में तो इतनी विंटर्स होती है, so how will I survive. तो आई थिंक वेदर के लिए इतना कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप जो है with time you will definitely acclimatise. और जैसे कि हमने अपने कई वीडियोस में बताया है कि घर जो है वो इंसुलेटेड होते हैं, घर के अंदर हीटर्स होते हैं, and everything else is very well you know kept at this 20 से 22 डिग्री के बीच, चाहे आप बसों में चले जाओ चाहे आप ट्रेनों में चले जाओ। और जब भी आपने बाहर जाना है तो बाहर जब आप जाओगे तो you have you should have like proper एक अच्छा सा जैकेट। अच्छा सा का मैं बंदे बोलेंगे कि सर आपका तो अच्छा जैकेट है नहीं खुद, <laughs> तो, तो अगर अच्छा जैकेट नहीं है तो तीन चार लेयर्स अंदर से पहन लो। बट हाँ, जैसे कि शैलजा का जैकेट है बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी का, <laughs> तो उस तरीके के जैकेट और टोपी टोपी अच्छे से you will cover, then you will be easily able to withstand with the harsh winters of Norway. एक ये है। एक चीज़ जो बहुत लोगों को नहीं पता है उस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, वो है कि आइस पे यहाँ पे जो है इट्स वेरी ईजी टू कि आप फिसल जाएं और आपकी कोई हड्डी टूट जाए। हमारे आ, कई ऐसे नोन्स हैं जिनके साथ ऐसा हुआ है, तो we have to be very careful for this. तो इसके लिए हम एक अलग से स्पेशल वीडियो बनाएंगे कि how can you prevent this. और हाँ, एक और जो अपना अगेन कल्चर से रिलेटेड कि भैया मंदिर है, तो हाँ मैं ओस्लो के बारे में ज़्यादा बताऊंगा। ओस्लो में कई मंदिर हैं, जैसे द्रामन में है, स्लेबमिस्ता में है, फिर अभी अगर साउथ Indian है तो उनके लिए एक अलग मंदिर है। तो बहुत से यहाँ पे मंदिर है, ठीक है, और कई अभी नए मंदिर जो है यहाँ बन भी रहे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे गुरुद्वारा भी है, आई थिंक दो गुरुद्वारे हैं, और मॉस्क तो आपको यहाँ बहुत मिलेंगे। और अगर आप क्रिश्चियन हैं और इंडिया से तो चर्चेज की तो यहाँ कोई कमी ही नहीं है, ठीक है। अब मैं बात अगेन करता हूँ कि अभी यहाँ पे जो अपने पंडित जी हैं, दे हैव बीन, उनके पास ये अथॉरिटी है कि वो शादी भी करा सकते हैं। रिसेंटली अभी I think they were given this authority. गृह प्रवेश कराना है तो पंडित जी अवेलेबल हैं, उसके लिए भी मैं मैं स्पॉन्सर नहीं कर रहा, बट मैं ऐसे एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन बता रहा हूँ जो कि आपको लगता है कि यार मैं यार ये तो मैं करता था, ये नहीं वहाँ होगा कि नहीं। हाँ, घरों के अंदर आई थिंक धूप जलाना और ये that can be little bit tricky. एक तो क्योंकि घर जो है ज़्यादातर लकड़ी के बने होते हैं और फिर स्मोक अलार्म होते हैं, तो हम तो वो इलेक्ट्रिक वाली कैंडल है वो ही जलाते हैं। और बात यह है कि जैसे कि अपने छोटे से ये कुछ आपके कुछ पर्टिकुलर ट्रेडिशंस या कोई फेस्टिवल्स होंगे, जैसे करवा चौथ हो गया, तो वो भी आप यहाँ पे मना सकते हैं। सामान आपको यहाँ पे एक दो ग्रोसरी स्टोर्स हैं ओस्लो में। और मेरा ये मानना है कि over the past three years बहुत ज़्यादा इंडियंस यहाँ आए हैं, एंड अगेन अगले कुछ पाँच छः सालों में भी बहुत आएंगे, अगर miss Mrs Chatterjee versus Norway को देख के वो डरे नहीं। तो उसके ऊपर हमने एक अलग से दो वीडियो बनाए हैं कि you don't have to be scared कि भैया हमारे बच्चे को कोई छीन के ले जाएगा, राइट। तो इसका आपको डर नहीं होना चाहिए। एज देखिए बात वही है कि किसी भी तरीके का जो लॉ है वो आपको बचाने के लिए किया गया है, बट हाँ समटाइम्स जो होता है, ये जो सिस्टम्स होते हैं they can go against you as well, so you have to be cautious. और यहाँ पे Indian कम्युनिटी तो खासकर बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पे संघ जैसे एच एस एस है वो बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पे कम्युनिटी बनी है अभी अभी इंडो नूर करके वो है। तो अगर आप इनके मेंबर्स हैं, इनके साथ जुड़े हैं, तो I don't think so it should be a problem. और and you are abiding by you can say the laws of the land that you are living, right? तो it shouldn't be problem. और हाँ, namaste from Norway तो है ही सोर्स ऑफ एजुकेशन आपके लिए। तो बस इसी से रिलेटेड था ये वीडियो कि आप लोगों को थोड़ी सी और जानकारी हम दे पाएँ। तो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरे को कभी ऑस्लो में देखते हैं तो हाई ज़रूर करें। <laughs> नहीं, बहुत से लोग करते हैं and I am thankful for that. तो जी that's it, namaste from Norway.